I am Ash.
Ash Ketchum is a boy from Pallet Town.
And now that I'm 10, I can finally get my Pokemon license. I will journey to gain the wisdom of Pokemon training. And I will be a Pokemon Master.
कुछ ऐसे ही हम सब ऐश और Pikachu से मिले हैं एंड अब सब कुछ बदलने वाला है। I don't know what to say क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा अपसेट हूँ एंड मुझे पता है तुम लोग भी हो। और यार हमारा इमोशन कोई भी नहीं समझ पाएगा, इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि मैं अपने इमोशंस को शेयर कर सकूँ और खुद को थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग कर सकूँ। सब कुछ यार ठीक ही था, लेकिन सडनली सब बदल गया। एकदम कंफर्म हो गया था कि ऐश जेन नाइन में जाने वाला है, बट सडनली मैंने कल जो वीडियो अपलोड किया था उसके अंदर भी मैं अपने आप को, तुम सबको यार कॉन्सोलेशन देने की कोशिश कर रहा था ताकि थोड़ा सा तो दुख कमे। लेकिन मुझे पता था कि मैंने जो कुछ भी वीडियो के अंदर बताया सब कंफर्म है, बट यार दिल नहीं मानता। एकदम बचपन से देखते आ रहे हैं ऐश और Pikachu के साथ एक अलग कनेक्शन है एंड सडनली ऐश और Pikachu की स्टोरी बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। और यार सब कुछ बिल्कुल कंफर्म है तो इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि ऐश और Pikachu की जर्नी कभी ना कभी तो ख़त्म होती। Pokémon वालों ने अच्छा किया कि वो इस तरीके से ख़त्म कर रहे हैं। मुझे तो यार बहुत पसंद आया उनका तरीका। तो अभी इमोशंस को साइड में रखते हैं और जो जो अच्छी चीज़ें हो रही है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखो ऐश और Pikachu के Final Chapter के ऊपर आने वाला है ग्यारह एपिसोड और ये एपिसोड स्टार्ट होंगे थर्टीन जनवरी से। वैसे भी ऐश की स्टोरी में कुछ भी नहीं बचा है क्योंकि ऐश वर्ल्ड चैंपियन बन चुका है। अब वर्ल्ड चैंपियन और Pokémon मास्टर के बीच क्या डिफरेंस है ये हमें देखने को मिलेगा और इसके लिए ग्यारह एपिसोड्स लग रहा है कम है, लेकिन फिर भी देखते हैं Pokémon वाले क्या दिखाते हैं उन ग्यारह एपिसोड्स में। और साथ ही साथ Pokémon वालों ने आर्ट स्टाइल भी चेंज कर दिया है Pokémon का, एकदम वो पुराना वाला फील आ रहा है। ऐश का गेटअप भी चेंज हो गया है, बिल्कुल पुराने वाले एकदम पहले वाले ऐश की तरह हो गया है। एंड ये जो ग्यारह एपिसोड है इसके अंदर ऐश के सारे फ्रेंड्स वापस आएंगे, सारे पोकेमॉन्स वापस आएंगे। और ये तो बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत करना कि ऐश इन ग्यारह एपिसोड में कोई नया Pokémon पकड़ेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। शायद से वो सारा रीजन फिर से ट्रैवल करे अपने पुराने दोस्तों के साथ और जो जो Pokémon उसने रिलीज कर दिया है उनसे मिले। अभी तक तो ऐसा ही लगता है, देखते हैं आगे क्या होता है। इसके बाद जो गुड न्यूज़ है वो है बिल्कुल पुराना वाला वाइब। तो मिस्टी, ब्रॉक सभी वापस आ रहे हैं और शायद से ऐश मिस्टी और ब्रॉक के साथ ही सफ़र पे निकले। और ऐसा मत सोचना बिल्कुल ग्यारह एपिसोड्स में ही वो तीनों होंगे, क्योंकि ये ऐश और Pikachu का Final Chapter है तो यहाँ सारे फ्रेंड्स होंगे, सारे पोकेमॉन्स होंगे। और सबसे बड़ा हाइप तो यार ऐश की पोकेमॉन मास्टर बनने को लेकर बनता है, क्योंकि तुम लोग देख सकते हो प्रीव्यू के अंदर दिखा दिया है ऐश के फादर को।
अब ये तो क्लियर नहीं है कि ये ऐश का फादर ही है कि नहीं, क्यों बीज वाला तो ऐश है, ये कंफर्म है। अब ये डेलिया हो सकती है और ये तो ऐश के फादर ही होंगे फिर। तो ऑलमोस्ट कंफर्म है कि ऐश के फादर के बारे में भी बताया जाएगा। तो ऐसे ही ऐश और Pikachu का Final Chapter entertainment, mystery और इमोशंस के साथ खत्म हो जाएगा। हो सकता है मैं कुछ भूल रहा हूँ तो प्रीवियस वीडियो देख लेना, लिंक तुम लोगों को पिन कमेंट में देखने को मिल जाएगा, वहाँ मैंने सब कुछ ही बता दिया, तो जाके एक बार देख लेना, क्योंकि मुझे ऐश के बारे में और कुछ भी बात नहीं करनी है, क्योंकि जब भी उसके बारे में सोच रहा हूँ मैं इमोशनल हो जा रहा हूँ। मुझे पता है तुम लोगों का भी हाल ऐसा है, लेकिन भाई ऐश की जर्नी कभी ना कभी ख़त्म होनी थी और बस हो गई, इसके बारे में ज़्यादा मत सोचो। मैं भी तुम लोगों का कमेंट पढ़ रहा हूँ, मुझे भी बुरा लग रहा है, बट ऐसा एक दिन ना एक दिन तो होना ही था। चलो एक बार इमेजिन करो ये सब Pokémon वालों की स्ट्रेटजी है ताकि वो लोग लाइमलाइट में आ जाए और ऐश भाई कहीं नहीं जा रहा। सॉरी गाइज, मैं पागल हो गया हूँ, ऐश को भूल जाते हैं और बात करते हैं उन दो कैरेक्टर्स के बारे में जो ऐश को रिप्लेस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो पहली बार Pokémon में हमें फीमेल लीड देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा रिको, और हमें पता चल चुका है इसका स्टार्टर Pokémon होने वाला है स्पिरिगाटितो, और दूसरा बंदा है रोई, और शायद से इसका स्टार्टर Pokémon होने वाला है फुइकोको। अब मैंने गुस्से में बोल दिया था कि ये दोनों निब्बा निब्बी है, लेकिन शायद से ये दोनों सिबलिंग्स है और ये दोनों कांटो रीजन से बिलोंग करते हैं जो पाल्डिया रीजन में जाएंगे अपनी जर्नी शुरू करने के लिए। एंड शायद से इस जर्नी में उनका हिस्सा होंगे निमोना, एरविन और भी कई सारे कैरेक्टर्स हमें देखने को मिलेंगे। तो भाई अपनी खुशी और दुख दोनों ही जाहिर कर देना। चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।